हाँ, तो आज अपन Human Geography यानी मानव भूगोल वाली जो बुक है उसका चैप्टर नंबर 5 प्राथमिक क्रियाएं primary activities स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट क्या करेंगे, एक ही क्लास में कंप्लीट भी कर देंगे, ठीक है। और बहुत ही शानदार चैप्टर है, बहुत कुछ सीखना है इसके अंदर, बड़े ध्यान से सुनना। अगर पढ़ा हुआ है या ना पढ़ा हुआ है, कुछ भी नहीं है ये मान लीजिए, तो बस मेरे साथ के साथ सुनते जाओ, ठीक है। चाहे वन लाइनर क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हो यहाँ से, चाहे अति लघु, सॉरी लघुत्तरात्मक यानी शॉर्ट आंसर आते, आते हो, चाहे निबंधात्मक प्रश्न आते हो यानी कि लॉन्ग या ऐसे टाइप कैसे भी आते हो, सब कुछ लाइन टू लाइन जैसा मैं आपको पढ़ा रहा हूँ उसी में से आएगा, ठीक है। कंप्लीट एक ही क्लास में फिनिश कर देंगे, कंप्लीट वन शॉट। बड़े ध्यान से सीधा स्टार्ट करेंगे, बिल्कुल टू द पॉइंट लाइन से लाइन क्वेश्चन बनाते हुए चलेंगे कि प्राथमिक क्रियाएं होती क्या है, primary activities, फिर नेक्स्ट चैप्टर सेकेंडरी, हर तरह से अलग अलग चैप्टर दे रखे हैं शानदार तरीके से, ठीक है। आप ये मत सोचना कि इस ज्योग्राफी के अंदर छोटे छोटे मतलब कम मार्क्स के चैप्टर है, ये कम मार्क्स के चैप्टर नहीं है, ये आपका बेस मजबूत कर रहे हैं। आगे कल जब आप सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन करोगे तो वहाँ पर एक साथ इनका बड़े बड़ा चार्ट बना के समझाना पड़ेगा आपको, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी और आपका जो चौथा फोर्थ है, इन चारों को अलग अलग बताना पड़ेगा, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थ, चारों क्षेत्रों को। इसलिए बड़े ध्यान से आपको समझना है। सबसे पहले शुरुआत करेंगे प्राथमिक क्रियाएं बनी कहाँ से, सिस्टम कहाँ से, तो सबसे पहले अपन समझेंगे आर्थिक क्रियाएं क्या है, ठीक है। इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ सब जानते हो, जहाँ से हमें इनकम पैदा हो, ठीक है, वो आर्थिक एक्टिविटी है, इकोनॉमिक एक्टिविटी है। यानी कि मानव के वो कार्यकलाप जिनसे आय प्राप्त होती है उसे आर्थिक क्रिया कहते हैं, ठीक है। यानी कि इकोनॉमिक किसी की human activities which generate income are known as economic activities, ठीक है। और ये जो आर्थिक क्रियाएं वो मुख्यतः चार प्रकार की होती है, वही है बस प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थ, ये चारों क्रियाएं होती है, ठीक है। यानी कि अपन इसको बात करेंगे, economic activities are broadly grouped into primary sector, secondary, tertiary और सॉरी सेक्टर नहीं activities, primary, secondary, tertiary, quaternary, चार तरह की होती है। लेकिन ये जो अपना चैप्टर है वो है प्राथमिक, ओनली फॉर प्राथमिक बात करेंगे। लेकिन ये सब भी तो जानना जरूरी है। एग्जाम में वन लाइनर क्वेश्चन आएगा, क्या आएगा, आर्थिक क्रिया किसे कहते हैं, मानव के वो कार्यकलाप जिनसे हमें इसी का ऑब्जेक्टिव बन जाएगा कि निम्न में से कौन सी आर्थिक क्रिया की डेफिनेशन है, मतलब क्वेश्चन कैसा ही बन सकता है। या फिर ऐसे कह देगा कि जो ये आर्थिक क्रियाएं, जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं वो कितने टाइप की होती है, चार टाइप, फोर टाइप्स की होती है, चारों में से कोई सा नाम पूछ लेगा। ये पूछ लेगा कि इनमें से कौन सा ऐसी है जो इन आर्थिक क्रियाओं में नहीं आती, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में शामिल नहीं है। कैसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं, बड़े ध्यान समझना। बात करेंगे प्राथमिक क्रियाओं की, जो जो कि चैप्टर भी है, यहाँ से शुरुआत करेंगे अपने चैप्टर की। सबसे पहले प्राथमिक क्रियाएं है क्या, डेफिनेशन। प्राथमिक क्रियाएं प्रत्यक्ष रूप से पर्यावरण पर निर्भर है, क्योंकि ये पृथ्वी के संसाधनों जैसे कि भूमि, जल, वनस्पति, भवन निर्माण सामग्री एवं खनिजों के उपयोग के विषय में बतलाती है। बस इसमें क्या क्या आते हैं, इसमें आखेट यानी कि हंटिंग, मतलब शिकार करना, भोजन संग्रह, भोजन संग्रह मतलब फ्रूट्स को इकट्ठा करना, उनकी पत्तियों से भी कुछ कमा के खाना, सारी बातें बताऊंगा। ये भोजन संग्रह वाला टॉपिक तो अलग से अभी पढ़ने वाले हैं आगे अपन। पशुचारण है, मछली पकड़ना है, वनों से लकड़ी काटना है, कृषि एवं खनन कार्य करना, ये सब प्राथमिक क्रियाओं में शामिल हैं। ज़बरदस्त क्वेश्चन तैयार हो गया। निम्न में से कौन सी ऐसी एक्टिविटियां हैं जो प्राथमिक क्रियाओं में शामिल हैं? कोई तैयार तीन ऑप्शन तो देंगे सही, चौथा ऑप्शन देंगे गलत, कोई सा भी एक ऑप्शन गलत दे देंगे, पूछें कौन सा असत्य बात है, कौन सी गलत बात है, ध्यान रखना, ठीक है। Primary activities are directly dependent on environment as these refer to utilization of earth's resources such as land, water, vegetation, building materials and minerals, ठीक है। इनके अंदर कौन कौन आते हैं? In primary activities includes hunting and gathering, pastoral activities, fishing, forestry, agriculture and mining and quarrying, ठीक है, ये सब इसके अंदर आती है। एक अपने नोट लिखा है मैंने, ये नोट वन मार्क्स में क्वेश्चन अलग से आ सकता है कि जो ये एग्जाम आएगा लाल कॉलर श्रमिक किसे कहते हैं। अब ध्यान रखना, लाल कॉलर श्रमिक, नीली कॉलर श्रमिक, ये सबके अलग अलग एक्टिविटीज़ के हिसाब से काम है। अभी अपन बात करेंगे तो ये ध्यान रखना कि जो प्राथमिक क्रियाओं में आते हैं, प्राथमिक क्रियाओं में आने वाले श्रमिक लाइक किसान हो गए जो घर से बाहर काम करते हैं, किसान हो गए, ठीक है, यानी कि और नौकर भी हो गए, ठीक है, यानी कि प्राथमिक कार्यकलाप करने वाले लोग, उनका कार्य क्षेत्र घर से बाहर होने के कारण, घर से बाहर, भाई घर के अंदर रह के काम नहीं कर सकते, घर के बाहर करना पड़ता है, खेत कहीं दूर होता है, घर से तो बाहर निकलना पड़ता है ना, इस कारण से लाल कॉलर श्रमिक कहलाते हैं। People engaged in primary activities are called red collar workers due to the outdoor nature of the their work. ये सिंपल सी बात है, कहीं एग्जाम में आ जाए वन मार्क्स में कि लाल कॉलर श्रमिक किसे कहते हैं, तो हो जाएगा कि प्राथमिक कार्यकलाप करने वाले लोग। पहली बात तो ये होना चाहिए कि वो कौन सी एक्टिविटी की बात कर रहे हैं, PRIMARY activity की बात कर रहे हैं। ये सब काम करने वाले लोग, चाहे वो आखेट करने जाएंगे तो भी घर के बाहर जाना पड़ेगा, तो उन्हें क्या कह देंगे अपन, वो कह देंगे लाल कॉलर श्रमिक। हालांकि अभी अब आखेट करना ज़रूरी नहीं है, अब आखेट करना कम मतलब सॉरी वो नहीं कर सकते, निषेध है। पहले के ज़माने में आखेट ये शिकार वगैरह हो जाते थे, अब नहीं करते, ये पहले की बात है, आदिकालीन मानव की बात है। जैसे कि ये क्वेश्चन है कि आदिकालीन मानव का जीवन निर्वाह दो कार्यों द्वारा होता था। एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि आदिकालीन मानव का जीवन निर्वाह किन कितने का क्या मतलब कार्य करने कितने तरीके थे, दो तरीके थे। तो सब the primitive man was done by two works. कौन कौन से? पहला एनिमल्स विच दे हंटेड, पहला तो पशुओं का शिकार करता था, मतलब पशुओं का आखेट करके शिकार करके अपना पेट पालता था। दूसरा अपने समीप के जंगलों से खाने योग्य जंगली पौधे या कंद फूल, जो भी कंदमूल जड़ी बूटी जो भी वो खाता था उनको इकट्ठा करके, the edible plants which they gathered from forest in the vicinity. ये सब दो मेन कारण हैं। वन मार्क्स में ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि आदिकालीन मानव का जीवन निर्वाह के कौन से दो कार्य होते थे, तो ये दो कार्य होते थे, ठीक है। नेक्स्ट, भोजन संग्रह, मैंने कहा था ना गैदरिंग, अभी अपने बात भी की थी गैदरिंग की। भोजन संग्रह मैंने कहा था कि इसको मैं अलग से बताऊंगा, तो भोजन संग्रह के बड़े ध्यान से देना है। पहली बात तो ये कि आपको पता है Human Geography है, मानव भूगोल है, तो ये विश्व की बात लेके चलेगी इंडिया के साथ साथ, ठीक है। तो भोजन संग्रह विश्व के दो भागों में किया जाता है, ठीक है। Gathering is practised in Two parts in the whole world, पूरे संसार की अगर बात करें तो। पहला उच्च अक्षांश के क्षेत्र जिसमें कौन कौन आता है, उत्तरी कनाडा है, उत्तरी यूरेशिया है और दक्षिणी चिली, ठीक है। और निम्न अक्षांश के क्षेत्र में उन्हें आ जाएगी अमेजन बेसिन है, उष्णकटिबंधीय अफ्रीका है, ऑस्ट्रेलिया है, दक्षिण पूर्वी एशिया है, ठीक है, उसका भी आंतरिक प्रदेश, ठीक है। तो ये हो गया। हाई लैटिट्यूड की बात करें तो वो तो हो जाएगा आपके नॉर्थ कनाडा, ठीक है, नॉर्दर्न कनाडा हो जाएगा, नॉर्दर्न कनाडा हो जाएगा, नॉर्दर्न यूरेशिया हो जाएगा और सदर्न चिली हो जाएगा। फिर अपन बात करें लो लैटिट्यूड की, इसके अंदर अमेजन बेसिन है, ट्रॉपिकल अफ्रीका है, northern fringe of Australia and interior parts of South East Asia. आपको कोई दो तीन दो तीन याद कर लेना है, कौन कौन से है कि उच्च अक्षांश के क्षेत्र में कौन कौन से यहाँ पर भोजन संग्रह किया जाता है और निम्न अक्षांश में कौन कौन सी जगह हैं विश्व के अंदर जहाँ पर भोजन संग्रह गैदरिंग की जाती है। कोई दो तीन दो तीन एग्जाम्पल याद कर लेना, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा और जानेंगे। एट परसेंट की अपन अगर बात करें इन मॉडर्न, आधुनिक समय में भोजन संग्रह के कार्य कुछ भागों में व्यापार व्यापारीकरण हो गया। मतलब ये लोग क्या करते हैं, पहले तो भोजन इकट्ठा करते थे, ठीक है, लेकिन आजकल ये बिजनेस भी करने लग गए हैं। कैसे कि ये लोग कीमती पौधों के विभिन्न भागों के ये उपयोग करते हैं, जैसे कि ये छाल का उपयोग करते हैं कुनैन बनाने में, जो पौधे की छाल होती है पेड़ की, उसका कुनैन बनाने में, चमड़ा तैयार करना एवं कार के लिए काम करते हैं, छाल का तो ये यूज़ करते हैं ये। फिर पत्तियों का क्या यूज़ करते हैं, पत्तियों का ये करते हैं पेय पदार्थ, दवाइयाँ बनाने के लिए। फिर रेशे को कपड़ा बनाने के लिए, रेशा जो होता है उसे कपड़ा बनाते हैं। पेड़ का जो तना होता है, पेड़ का तना जो होता है ना, टहनी, उसका उपयोग रबड़ गोंद बनाने के लिए करते हैं। कोई दो तीन दो तीन याद कर लेना। तो बार्क्स is use quinine और तानिन एक्सट्रैक्ट एंड कॉक, और leaves are use to make beverage and drugs. The fibre is use to make cloth and the stem of the tree is use to make rubber and gum. तो ये एट परसेंट के अंदर ऐसा होने लग गया। पहले जो ये इसका इनका काम क्या था, जो भी भोजन संग्रह की ये यहाँ, तो ये तो अपन सबसे पहले ये लिख दिया कि ये तो विश्व के अंदर कौन कौन सी जगह है जहाँ पर भोजन संग्रह किया जाता है, और एक्चुअल के अंदर वहीं उन्हीं जगह में आज के लोग इसका व्यापारीकरण करने लगे, मतलब बिजनेस करने लगे इससे। These people make to various parts of valuable plants like, ये अपन ने पढ़ लिया कि छाल जो होती है पौधे की बार्क, छाल से तो कुनैन, चमड़ा ये सब तैयार करते हैं। पत्तियों से बता दो, रेशे से बता दो और पेड़ के तने से बता दो, तीनों चारों यूज हो जाएंगे। वन वन मार्क्स में कैसा भी बड़ा क्वेश्चन कैसा भी आ सकता है। एक छोटा सा क्वेश्चन है जो आपने देखा भी होगा, च्युइंगम को आप जब चबाते हो या चूसते हो मुंह में, तो च्युइंगम चूसने के बाद शेष बचे भाग को क्या कहते हैं? जो च्युइंगम चूस के बाद में जो फेंक देते हैं उस पार्ट को क्या कहते हैं? The name of part of the chewing gum after the after the flavour is gone, जब फ्लेवर उसका खत्म हो जाता है तो फेंक देते हैं उसको, तो उसे क्या कहते हैं? तो च्युइंगम को चूसने के बाद शेष बचे भाग को चिक्कल कहते हैं। क्या कहते हैं? चिक्कल, तो उसको चिक्कल कहते हैं। और ये जो ये जैपोट जैपोटा जो वृक्ष होता है ना, उसके दूध से बनता है, जैपोटा वृक्ष के दूध से बनता है। It is made from the milky juice of japota tree. सीधा सीधा क्वेश्चन तैयार हो गया। पहली बात तो ये।
कि च्युइंगम चूसने के, चूस के फेंकने के बाद में फ्लेवर खत्म हो जाने के बाद जो फेंक देते हैं उस, उस पीछे बच्चों को क्या कहेंगे अपन, चीकल, ठीक है। और ये जो च्युइंगम है वो किससे तैयार होता है, तो ये जोपेटा वृक्ष जो होता है, जोपेटा जो ट्री होता है उसकी दूध से होता है, ठीक है, सिंपल। और नेक्स्ट जो हेडिंग आपको लगानी है वो है पशुचारण, ठीक है, यानी पैस्टोरलिज्म। पशुचारण का मतलब लोग जो किसान गाय भैंस जो भी पशु रखते हैं उनको जैसे पालन करते हैं वो। तो पशुचारण में भी पहला चलवासी पशुचारण, दो पढ़ेंगे अपन इसके अंदर, ठीक है। पहला चलवासी पशुचारण यानी कि नोमैडिक हर्डिंग, इसमें आ जाएगा कि चलवासी पशुचारण एक प्राचीन जीवन निर्वाह व्यवसाय रहा है, ये बहुत पुराना है, प्राचीन है। आजकल तो हालांकि लोग अपने घरों में रखते हैं, पहले लोग बहुत जगह जगह अपने पशुओं को लेके जाते थे, बहुत दूर दूर दराज तक चरा के लाते, छः छः तीन तीन चार चार महीनों से आते थे वापस घर पे। बहुत ज़्यादा भेड़ बकरियां वगैरह खूब रखते थे, ऐसा है मतलब पहले होता था, लेकिन अब नहीं है। जिसमें पशुचारक अपने भोजन, वस्त्र, शरण, औजार एवं यातायात के लिए पशुओं पर निर्भर रहता था। कैसे कि जैसे बैलगाड़ी है, उसी के ऊपर एक वो जो लकड़ी की पीछे जो गाड़ी बना रखी होती है उसमें सामान लाद लेते थे ये लोग, ठीक है। और भोजन भी साथ में लेते थे, वस्त्र वगैरह वहीं उसी में शरण लेते थे, मतलब कहीं तो उसके आसपास मतलब उसके नीचे सो जाते या फिर उसके ऊपर जो भी अपना टेंट वेंट कुछ लेके चलते, तंबू तान के सो जाते, सारी चीज़ें वही है, वहीं पर औजार या सबके लिए उस पर निर्भर रहता था। और ये भिन्न भिन्न क्षेत्रों में कई प्रकार के पशु पाले जाते हैं, जैसे कि अब यहाँ पर ये कि अपन बात करें पूरे वर्ल्ड, वर्ल्ड की, क्योंकि ये बुक ही पूरे संसार की है, मतलब पूरे विश्व की बातें भी इसमें करेंगे इंडिया के साथ में। तो चलवासी पशुचारण कहाँ कहाँ होता था, तो उष्णकटिबंधीय अफ्रीका में गाय बैल प्रमुख पशु है, जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है, उष्णकटिबंधीय जो अफ्रीका है वहाँ पर गाय और बैल प्रमुख पशु है। वहीं सहारा और एशिया के मरुस्थल में भेड़ बकरी ऊंट, मतलब इंडिया भी इसके अंदर आ जाता है, इंडिया में भेड़ बकरी ऊंट ज़्यादा है, आपको बताया अपन एशिया को महाद्वीप में आते हैं, पाला जाता है। तिब्बत एवं एंडीज के पर्वतीय भागों में यॉक व लामा, और आर्कटिक और उत्तरी ध्रुवीय क्षेत्रों में रेडियर को पाला जाता है। ये सब आपने समझ गए होंगे मेरी बात को, ठीक है। तो ये चीज़ होगी, इनका एक एग्जाम्पल याद कर लेना कि चलवासी पशुचारण जो है उसमें कौन सी जगह कौन से पशु जो है वो पाले जाते हैं। जैसे कि उष्णकटिबंधीय के अंदर तो गाय बैल हो गया, ठीक है। सहारा एशिया में हो जाएंगे भेड़ बकरी ऊँट, तिब्बत और एंडीज के हो जाएंगे याक और लामा, आर्कटिक और उत्तरी ध्रुवीय क्षेत्रों में हो जाएगा रेडियर, ठीक है ना। तो ये सब बातें जो कि अपने यहाँ देख लो, तो wide variety of animals kept in different regions like the tropical Africa cattle are the most important livestock, while in Sahara and Asian desert sheep, goats and camel are reared, वहाँ पर ये ज़्यादा हैं। और in the mountains areas of Tibet and Andes yak and llama, ठीक है, and Arctic and sub Arctic areas वहाँ पर हो जाएंगे reindeer are the most important animals, ठीक है, रेडियर या रेंडियर।
बहुत ईजी है। और चलवासी पशुचारण के तीन प्रमुख क्षेत्र भी है, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले हेडिंग लगानी है पशुचारण। पशुचारण में नंबर एक चलवासी पशुचारण। ये सब पॉइंट अपन चलवासी पशुचारण के पढ़ रहे हैं। चलवासी पशुचारण के बारे में इतना अपन ने जान लिया कि चलवासी पशुचारण क्या होता है, कौन कौन सी जगह कौन कौन सा पशु है चल चलवासी पशुचारण में आता है। इसके बाद में अपन ये देख रहे हैं कि चलवासी पशुचारण के कितने क्षेत्र हैं, यानी कि pastoral nomadism is associated with three important regions. कौन कौन से? उत्तरी अफ्रीका के अटलांटिक तट से अरब प्रायद्वीपीय होता हुआ मंगोलिया तक, मध्य चीन तक, मंगोलिया एवं मध्य चीन तक, एक तो ये हो गया, यानी कि the Atlantic shores of North Africa eastward across the Arabian Peninsula into Mongolia and central China. Second है यूरोप तथा एशिया के tundra Pradesh, the tundra region of Eurasia. दक्षिण गोलार्ध में दक्षिण पश्चिम अफ्रीका एवं मेडागास्कर द्वीप, यानी कि South West Africa and on the island of Madagascar in the southern hemisphere. ये तीन वेरी इंपॉर्टेंट आपके हो जाएंगे, तीनों के तीनों हैं, मतलब वो जगह हैं जहां पर चलवासी पशुचारण ज़्यादा किया जाता है। ये तीन जगह हैं, तीनों आपको एज it is याद करनी है, ठीक है। नेक्स्ट, ऋतु प्रवास। ऋतु प्रवास इसी का एक टॉपिक है, लेकिन अलग से आ सकता है। ऋतु प्रवास क्या होता है तो इसकी डेफिनेशन देख लो। ये इसका इंग्लिश में हो जाएगी ट्रांसह्यूमन्स, ठीक है, यानी ऋतु प्रवास। तो बहुत ईजी है। ऋतु प्रवास, ऋतु के अंदर प्रवास कर जाना, जैसे कि यहाँ ऋतु अलग है तो यहाँ अगर वो सूटेबल नहीं है तो फिर वहीं कहीं चले जाना, फिर वहाँ से कहीं और चले जाना। यानी कि गर्मियों में मैदानी भाग से पर्वतीय चारागाह की ओर एवं शीत में पर्वतीय भाग से मैदानी चारागाहों की ओर। क्योंकि होता है क्या, देखो गर्मी पड़ेगी तो घास जो मैदानी भाग के अंदर गर्मी ज़्यादा पड़ती है वहाँ का घास तो जल जाएगा, तो फिर पशु क्या खाएंगे, इसलिए वो जाएंगे पर्वतीय क्षेत्रों में जो हिली एरियाज है। गर्मियों में तो वहाँ जाएंगे, ठंड भी रहती है, माहौल थोड़ा ठीक रहता है, ठंडा रहता है। और जो शीत ठंड जैसी आएगी तो फिर वो आ जाएंगे मैदानी, पर्वतीय से मैदानी भागों की ओर आ जाएंगे, चारागाहों के प्रवास करते हैं। इनकी इसी गतिविधि को ऋतु प्रवास कहा जाता है, ठीक है। In the process of migration from plain areas to pastures on mountains during summers and again from mountains pasture to plain areas during winters known as transhumance, ठीक है। एक नोट और लिखा है भाई, ये भी वन मार्क्स में याद कर लेना कि भारत में हिमालय के पर्वतीय, देखो ये तो बात है पूरे विश्व की, अब भारत की अपन अगर बात करें तो भारत में हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों में गुज्जर, बक, बकरवाल, गदी एवं भूटिया लोगों के समूह ग्रीष्म काल में मैदानी क्षेत्रों से पर्वतीय क्षेत्रों में चले जाते हैं एवं शीतकाल में पर्वतीय क्षेत्रों से मैदानी क्षेत्रों में चले जाते हैं। ये भारत की कंडीशन है। भारत में कौन कौन सी ऐसी जातियां, ऐसा मान सकते हो लोगों के समूह, वो गुज्जर, बकरवाल, गद्दी और भूटिया, ठीक है, याद रखना। In mountains region such as Himalayas, Gujjars, Bakarwals, ठीक है, Gaddis and Bhutias migrate from plains to the mountains in summers and the plains from the high altitude pasture in winters. ये ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट है, वन मार्क्स में क्वेश्चन आएगा कि भारत के अंदर हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों में कौन कौन से लोगों के समूह जो है ग्रीष्मकाल में मैदानी क्षेत्र में चल जाते हैं और शीतकाल के अंदर इसमें मैदानी क्षेत्र में, पर्वतीय क्षेत्रों से मैदानी में आ जाते हैं, इधर चल जाते हैं पर्वतीय क्षेत्र में, तो वो जाएंगे गुजर, बकरवाल, गद्दी और भूटिया, ठीक। फिर चलवासी पशुचारकों की संख्या आजकल घटने लग गई है, क्या कारण है? एक तो ये कि राजनीतिक सीमाओं का अधिरोपण, बिल्कुल पहले क्या बाउंड्रियां नहीं थी ज़्यादा, लोग चरा लेते पशु वगैरह, थोड़ा ठीक भी था। आजकल ये बड़ा सिस्टम हो गया कि बाउंड्री क्रॉस नहीं कर सकते आप। कई देशों द्वारा नई बस्तियों की योजना भी होगी, बिल्कुल कई देश जहाँ पर खाली जगह थी वहाँ पर नई नई बस्तियाँ बसा दी, सेटलमेंट कर दिया, तो आप वहाँ पर पशु चरा ही नहीं सकते। ये दो मेन कारण है, इम्पोजिशन ऑफ पॉलिटिकल बाउंड्रीज और the new settlements plan by different countries. ये छोटा सा क्वेश्चन आ सकता है कि चलवासी पशुचारणों की संख्या घटने के क्या कारण हैं, दो कारण हो जाएंगे। फिर है नंबर दो लगाना आपको वाणिज्यिक। मैंने कहा था ना अपन दो बात पढ़ेंगे, एक तो अपन ने पढ़ा चलवासी, ठीक है, नंबर एक, हाँ ये रहा चलवासी पढ़ा। अब अपन नंबर दो पढ़ रहे हैं वाणिज्य पशु पशुधन पालन, कॉमर्शियल लिवस्टॉक रियरिंग, ठीक है। इसमें क्या होता है कि वाणिज्यिक पशुपालन चलवासी पशुचारण की अपेक्षा, इसमें मैंने पॉइंट बना दिए हैं, प्रॉपर पॉइंट, हेडिंग तो आपको ये लगानी है। अब जितने भी क्वेश्चन बनेंगे बताओ क्या शानदार तरीका है, पूरी बुक की पूरी पीएचडी आपके साथ में हो रही है, बस टू द पॉइंट पढ़ लो एक बार, एक झलक भी दिखा लोगे ढंग से समझ गए तो सब कुछ इसी में से आएगा। वाणिज्य पशुधन पालन चलवासी पशुचारण की अपेक्षा वाणिज्य पशुधन पालन अधिक व्यवस्थित होता, व्यवस्थित पूंजी प्रदान है। ये रिपीट है, देखो, वाणिज्य पशु पशुधन पालन चलवासी पशुधन की अपेक्षा अपेक्षा अधिक व्यवस्थित एवं पूंजी प्रदान है। ये थोड़ी कट कर देना, यानी commercial livestock rearing unlike nomadic rearing, commercial livestock rearing is more organised and capital livestock. यानी ये ऐसा मान लीजिए कि ये हेडिंग ला, हेडिंग लगा लो यहाँ से हेडिंग, ठीक है, फिर हो जाएगा। सेकंड, ये एक विशिष्ट गतिविधि है जिसमें केवल एक ही प्रकार के पशु पाले जाते हैं, ठीक है। This is specialised activity in which only one type of animal is reared. जैसे कि इसमें भेड़ हैं, बकरी हैं, गाय बैल हैं, घोड़े हैं, ये वो है सारे के सारे आपको एक जैसे लगेंगे, मतलब ये पालतू जिन्हें होता है, पालतू एनिमल, ठीक है। इनमें प्राप्त मांस, खालें, ऊन को वैज्ञानिक ढंग से संसाधित एवं डिब्बा बंद कर विश्व के बाजारों में निर्यात कर दिया जाता है। ये काम है इसके अंदर, ध्यान रखना। नाम क्या है? वाणिज्य पशुधन पालन, कॉमर्शियल है ये, मतलब यहाँ पर बिजनेस की बात होगी। तो ये जैसे इनका मीट है भाई, भेड़ बकरी इनका मीट हो जाता है, ठीक है। और जैसे कि भेड़ की ऊन भी काम आ जाती है, बकरी के भी जो है ऊन या बाल जो होते हैं वो काम आ जाते हैं।
जो कि एरोप्लेन के जो नीचे बिछाने में बहुत कुछ यूज़ है उसका, अपन टेंथ क्लास में पढ़ा था। प्लस इनका मीट जो है वो डिब्बा बंद एकदम पैक होकर विदेशों में भी जाता है, ठीक है, लेकिन वैज्ञानिक ढंग साइंटिफिक तरीके से, वरना तो वो सड़गल के खराब हो जाएगा, इसलिए बड़े तरीके से किया जाता है। और विश्व में अपन अगर बात करें इसकी, तो इस प्रकार का जो पशु, जो ये जो व्यावसायिक पशुधन पालन है वो न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, अर्जेंटीना, उरुग्वे, संयुक्त राज्य अमेरिका में ये सबसे ज़्यादा ये पालन इसका किया जाता है। इजी है ना, याद रखना इस चीज़ को। फिर बात करते हैं, ये अपना टॉपिक फिनिश हो गया यहाँ तक, ओके। अब अपन नेक्स्ट हेडिंग आपको लगानी है वो है एग्रीकल्चर। ये नई हेडिंग लगानी है आपको एग्रीकल्चर, यानी कि कृषि। एग्रीकल्चर कृषि क्या है? मुख्यतः कृषि की अपन अगर बात करें तो मुख्य प्रणाली निम्नलिखित है। कृषि कौन कौन सी है देखो, पहली निर्वाह कृषि, बड़े ध्यान से पहले समझना है, ये मैं पॉइंट बनवाऊंगा आपको। सबसे पहले जो हेडिंग लगानी है आपको ये, ये बड़ी हेडिंग है निर्वाह कृषि। फिर इसके अंदर कौन कौन सी आती है वो अपन देख लेंगे, यानी कि सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर, ठीक। इस it can be grouped in two categories, इसके दो भागों में, इसको भी दो भागों में वर्गीकृत किया जाता है, ठीक है। मैं लास्ट में चार्ट बना दूंगा। आदिकालीन निर्वाह कृषि, ठीक है, इसमें क्या आता है, आदिकालीन निर्वाह कृषि अथवा स्थानांतरित स्थानांतरणशील कृषि। अब आप ये समझ रहे होंगे स्थानांतरणशील कृषि, इसका मतलब आदिकालीन जो निर्वाह कृषि उसी का नाम स्थानांतरणशील कृषि भी है, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। कार्य उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में किया जाता है जहां आदिम जाति के लोग ये कृषि करते हैं। इसका क्षेत्र है अफ्रीका, दक्षिणी एवं मध्य अमेरिका और उष्णकटिबंधीय भाग एवं दक्षिण पूर्वी एशिया इसका क्षेत्र है। एग्जाम में क्या क्वेश्चन आएगा कि निर्वाह कृषि क्या है, तो आप कहेंगे कि निर्वाह कृषि या फिर सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर के दो पार्ट के अंदर डिवाइड है। नंबर एक आदिकालीन निर्वाह कृषि यानी कि प्रिमिटिव सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर, और दूसरा भी अपन आगे ले लेंगे ये वाला, अभी तो इसमें पॉइंट बना के, दूसरा गहन निर्वाह कृषि इंटेंसिव सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर, ये दो अपन ले लेंगे, ठीक है, बड़े ध्यान से समझना है। फिर इसमें क्या क्या आता है साहब आदिकालीन के अंदर, या इसी का दूसरा नाम है स्थानांतरित कृषि यानी शिफ्टिंग कल्टीवेशन अपन इसको कह सकते हैं। इसमें जो है उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र आते हैं, जिसमें एक दो एग्जाम्पल डाल दो कि हाँ, पहली बात ये बता देना कि जो आदिम जाति के लोग थे पहले, नाम में पता चला ना आदिकालीन मतलब पहले वो लोग खेती करते थे इसमें, और इसमें अफ्रीका, दक्षिण मध्य अमेरिका, दो एग्जाम्पल लिख देना, ये इसमें आते हैं, दो एग्जाम्पल भी बहुत है, ठीक है। तो प्रिमिटिव की शिफ्टिंग कल्टीवेशन और widely practised by many tribes in tropics, specially in Africa, South and Central America and South East Asia, ये इसके अंदर आते हैं, ठीक है। इसमें कुछ पॉइंट लिखेंगे अपन। इन क्षेत्रों की वनस्पति को जला दिया जाता है, एग्जाम आएगा कि इस तरह की खेती में यह क्या किया जाता है, तो इस तरह की वनस्पति को जला दिया जाता है, जली हुई राख की परत उर्वरक का कार्य करती है, वही फर्टिलाइजर काम करती है, मतलब एक तरीके से खाद बन जाती है। इस प्रकार स्थानांतरणशील कृषि कर्तन एवं दहन कृषि भी कहलाती है। इसका दूसरा नाम और है, अब कितने नाम हो गए इसके, आदिकालीन निर्वाह कृषि, इसी का दूसरा नाम है स्थानांतरणशील कृषि, शिफ्टिंग कल्टीवेशन। एक तो प्रिमिटिव सबसिस्टेंस यानी और दूसरा शिफ्टिंग कल्टीवेशन, नंबर दो दो हो गए। और तीसरा हो जाएगा कर्तन एवं दहन कृषि, यानी कि the vegetation usually cleared by fire and ash add to fertility of the soil. Shifting cultivation is thus also called slash and burn agriculture, यह भी इसी का नाम है। फिर इसमें बोए गए खेत बहुत छोटे छोटे होते हैं, ये सारी विशेषताएं हैं। एग्जाम आ जाएगा इस कैरेक्टरिस्टिक्स, यानी कि इसकी विशेषताएं लिखिए, खास खास बातें लिखिए, तो ये मुख्य मुख्य बातें हो जाएगी। खेती भी पुराने औजार जैसे कि लकड़ी हैं, कुदाली हैं, फावड़े हैं, इसके द्वारा की जाती है। ये जाती थी पहले, अब तो कम हो गई। और भारत की अगर बात करें तो जूमिंग, भारत के पूर्वी राज्यों के अंदर इसको कहते हैं जूमिंग खेती। मध्य अमेरिका और मैक्सिको में इसे कहते हैं मिल्पा। मलेशिया और इंडोनेशिया में कहते हैं लादांग। सीधा सीधा एग्जाम क्वेश्चन आएगा कि लादांग किन जगह, मतलब कि इस खेती का नाम आ जाएगा प्रिमिटिव, प्रिमिटिव सब्सिट्यूट, यानी कि आदिकालीन निर्वाह कृषि को लादांग विश्व में किस जगह कहा जाता है? आप कहेंगे मलेशिया व इंडोनेशिया में। फिर कहेंगे कि जूमिंग कहाँ कहा जाता है, तो आप कहोगे भारत के उत्तरी पूर्वी राज्यों में, north east, north north west में, नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ ईस्ट में। कहाँ चला गया अभी इंग्लिश में देख लेते हैं। हाँ, jhuming in north eastern of India, jhuming कहते हैं नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया के अंदर। फिर आपसे पूछेंगे कि मिल्पा कहाँ कहते हैं, तो आप कहोगे अमेरिका एंड मैक्सिको। ये जरूर याद रखना, बहुत डीपली नोट्स हैं, परफेक्ट, बस खींच देना बड़े तरीके से। फिर एक गहन निर्वाह कृषि नंबर दो, यानी कि इंटेंसिव सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर, ठीक है, इसके इसके अंदर थोड़ा लिख देंगे। इस प्रकार की कृषि मानसून एशिया के घने बसे देशों में की जाती है, ठीक है, जहाँ मानसून एशिया यानी कि this type of agriculture largely found in densely populated region of monsoon Asia, ठीक है, जहाँ पर मानसून अच्छा रहता हो वहाँ पर। और इसके भी दो प्रकार हैं, जैसे उसके दो प्रकार थे, किसके दो प्रकार थे, जैसे कि निर्वाह कृषि थी, निर्वाह कृषि के दो प्रकार थे, आदिकालीन निर्वाह कृषि यानी सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर, और दूसरा भी अपन पढ़ ही रहे हैं कौन सा, गहन निर्वाह कृषि। अब गहन निर्वाह कृषि के भी दो प्रकार और हैं वापस हैं, ठीक है, इसके दो प्रकार हैं। पहला चावल प्रधान गहन निर्वाह कृषि, यानी कि इस, इसका हो जाएगा अपना ये intensive subsistence agriculture dominated by wet paddy cultivation, ठीक है, इंग्लिश में थोड़ी सी लंबी लाइन है। और दूसरा हो जाएगा चावल प्रधान के अलावा दूसरा हो जाएगा चावल रहित, ठीक है, वो हो जाएगा dominated by crops other than paddy, ठीक है, जो चावल के बिना, मतलब धान के बिना वाली फसल। दोनों देख लेते हैं। चावल प्रधान गहन निर्वाह कृषि क्या हो जाएगी, इसमें चावल प्रमुख फसल होती है, ठीक है, नाम से ही पता चल रहा है। अधिक जनसंख्या घनत्व के कारण खेतों का आकार छोटा होता है। कृषि कार्य में कृषक का संपूर्ण परिवार लगा रहता है, क्योंकि जनसंख्या ज़्यादा है, छोटे छोटे खेत है, ज़्यादा मतलब काम करने के लिए मजदूरों की जरूरत नहीं होती, खुद के खुद ही पूरा परिवार उसमें लगा रहता है।
उर्वरता बनाने के लिए पशुओं की गोबर और हरी खाद का उपयोग इसके अंदर किया जाता है, ठीक है। बेहद आसान है। जैसे उसके अंदर जो अपन ने पहले पढ़ा था उसमें क्या था, उसमें उसको जला के जो उसकी राख बनती थी उसी को फर्टिलाइज खाद के रूप में यूज करते थे, लेकिन ये पशुओं की खाद जो गोबर होता है उससे उसका यूज करते हैं, ठीक है। यानी कि this type of agriculture characteristics by dominance, dominance of the rice crop, ठीक है। राइस क्रॉप्स के अंदर मुख्य फसल है। Land holding are very small due to high density of population, farmers work with the help of family labour leading to intensive use of land, और farm yard manure is used maintain the fertility of the soil, ठीक है। फार्म यार्ड का मतलब होता है जो खाद वगैरह होती है पशुओं की, वो सब यूज करते हैं, ठीक है। और फिर है चावल रहित, इसमें सिंचाई की जाती है। मेन चीज़ तो ये फ़र्क है दोनों में। एग्जाम में वन मार्क्स में क्वेश्चन आ जाए कि चावल प्रधान गहन निर्वाह कृषि और चावल रहित गहन निर्वाह कृषि में क्या फ़र्क है, तो इसमें सिंचाई की जाती है एग्रीकल्चर, क्योंकि इसमें क्या होंगे, चावल नहीं होंगे, ठीक है, तो इसमें सिंचाई की जाती है। इरिगेशन is often use, इसमें क्योंकि गेहूं वगैरह यूज, ये देखो गेहूं के अंदर जैसे चावल कहाँ होते हैं, जहाँ कीचड़ जैसी ज़मीन हो, बहुत ज़्यादा बाढ़ का इलाका, जैसे पानी इतना भयंकर तरीके से स्टोर पानी रुकता हो ज़मीन में, वहाँ हो सकते हैं चावल, वहाँ सिंचाई की ज़रूरत नहीं होती, एज लाइक मतलब क्यारी सिस्टम की तरह पानी रहता है। लेकिन यहाँ फव्वारा पद्धति है, सिंचाई की जाती है, फसल को पानी दिया जाता है, ठीक है, तो इसमें सिंचाई की जाती है, मेन चीज़ तो ये। फिर उत्तरी चीन, मंचूरिया, उत्तरी कोरिया, उत्तरी जापान में गेहूं, सोयाबीन, जौ एवं सोरपम बोया जाता है। भारत में सिंध गंगा के मैदान के पश्चिमी भाग में गेहूं और दक्षिण और पश्चिमी शुष्क प्रदेश में ज्वार और बाजरा प्रमुख रूप से उगाया जाता है, वो इसी में आता है। ये हमारे एग्जाम्पल इंडिया के। और मैंने हर बार कहा, कहा जब भी Human Geography पढ़ाई है कि एक दो एग्जाम्पल इंडिया का, एक दो एग्जाम्पल वर्ल्ड का, ये लेना है अपन को, ठीक है। तो इसका ध्यान रखना। Wheat, soybean, barley and sorghum are grown in northern China, और जो मंचूरिया, नॉर्थ कोरिया और north Japan. In India wheat is grown in the western parts of the Indo Gangetic plains and millets यानी bajra are grown dry parts of western and southern India. हमारे जो दक्षिणी भारत है उसमें ज्वार बाजरा मुख्यतः बोया जाता है। तो ये एक टाइप पढ़ लिया अपने, जो मैंने बड़ा सा लगाया था कृषि। कृषि में नंबर एक पढ़ा अपने निर्वाह कृषि। निर्वाह कृषि के दो टाइप पढ़ लिए अपने। अब अपन नंबर दो लगाएंगे। हेडिंग कृषि रहेगी। हेडिंग मेरी बात सुन लेना, कृषि हेडिंग थी, एग्रीकल्चर हेडिंग थी, एग्रीकल्चर हेडिंग थी। इसके अंदर अपन ने सिर्फ अभी तक एक नंबर पढ़ा, एक निर्वाह कृषि, उसके दो, दो सब टाइप पर पढ़ लिए, ठीक। अब अपन नंबर सेकंड पढ़ रहे हैं, नंबर दो, ठीक है, और वो पढ़ रहे हैं अपन रोपण कृषि, प्लांटेशन एग्रीकल्चर। और अपन ने पढ़ा भी था, पॉलिटी के अंदर पढ़ा था एक बार, एक चीज़ आई थी कि जो हमारे खासतौर से यूपी बिहार के लोगों को जो अंग्रेज हैं यहाँ से सस्ते श्रमिक लेके जाते थे रोपण कृषि के लिए, प्लांटेशन क्रॉप में, जिसमें ये चाय, कॉफ़ी, ये जो चीज़ें होती है इनके लिए बेसिकली, ठीक है, बस वही इसमें है।
यूरोपीय उपनिवेश, उपनिवेशों ने, मतलब जो यूरोपीय अंग्रेज जो थे, उपनिवेश का मतलब जो यहाँ पर आके राज करते हैं, उपनिवेश ने अपने अधीन उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में चाय, कॉफी, कोको, रबड़, कपास, गन्ना, केले एवं अनानास यानी पाइनएप्पल की पौध लगाई, ठीक है। और इसमें कृषि क्षेत्र का आकार बहुत विस्तृत होता है। जैसे वो भी अपने फसलों की बात करें, छोटे छोटे खेत होते हैं, लेकिन ये बहुत विस्तृत होते हैं, बड़े बड़े खेत होते हैं। इसमें अधिक पूंजी निवेश, इसमें खर्चा थोड़ा ज़्यादा होता है, अधिक पूंजी निवेश होता है, प्रबंध अच्छा होना चाहिए, देख रेख अच्छी होनी चाहिए, तकनीकी आधार होना चाहिए, टेक, कुछ टेक्नोलॉजी की भी जरूरत पड़ेगी, वरना चाय कॉफ़ी सब खराब हो जाते हैं। और वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग इसके अंदर किया जाता है। बाकी बाकी गेहूं वगैरह में तो कोई टेक्निक की जरूरत नहीं, छोटी मोटी होती है जो आप हर कोई किसान कर सकता है, लेकिन यहाँ पूरा सिस्टमेटिक ढंग से काम करना पड़ता है। यानी this type of farming are large estates और प्लांटेशन, लार्ज कैपिटल इन्वेस्टमेंट और sorry marginal and technical support और साइंटिफिक मेथड्स ऑफ कल्टीवेशन, ये सब इसके अंदर मैनेज मैनेज भी सही तरीके से होना चाहिए, मतलब प्रबंध उच्च होना चाहिए इसका। ये सब बातें इसके अंदर आती है। और ये तो मैंने पढ़ लिया, tea, coffee, cocoa, rubber, cotton, sugarcane, bananas और पाइनएप्पल्स, ये सब इसके अंदर आते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन डन हो जाएगा आपका, ठीक है, वन मार्क्स में क्वेश्चन आ जाएगा। रोपण कृषि में कौन कौन सी फसलें आती हैं, याद कर लेना ही, ठीक है। नेक्स्ट, इसी में पॉइंट अभी कंटिन्यू, श्रमिक सस्ते मिल जाते हैं, ठीक है, यातायात विकसित होता है जिसके द्वारा बाग, बागान एवं बाजार सुचारू रूप से जुड़े रहते हैं। अब जब वहाँ सड़कें बनी हैं, गाड़ी घोड़ी चल रही हैं, तो सीधी सीधी चाय कॉफ़ी बागान से डायरेक्ट मार्केट से कनेक्टिविटी रहती है, ठीक है। फ्रांस वा अब कुछ एग्जाम्पल है, जैसे कि फ्रांस वासियों ने पश्चिमी अफ्रीका में कॉफ़ी एवं कोको की पौध लगाई थी सबसे पहले। फिर ब्रिटेन वासियों ने भारत और श्रीलंका, लंका बोल दो चाहे श्रीलंका बोल दो एक ही बात है, श्रीलंका में चाय के बाग और मालयेशिया में रबड़ के बाग और पश्चिमी द्वीप समूह में गन्ना और केले के बाग विकसित किए थे अंग्रेजों ने। ब्रिटेन वासियों का मतलब अंग्रेजों ने। तो चीप लेबर, सस्ता श्रमिक मिल जाता है, and good system of transportation which links the estate, the factories and markets for the export of the products, ठीक है। और the French establish cocoa and coffee plantation in West Africa, जो पश्चिम अफ्रीका था वहाँ पर फ्रांस वासियों ने लगा, लगा लिए थे इसके कोको और कॉफ़ी के, सॉरी उसके कोकोआ के और कॉफ़ी के। और द ब्रिटिश उन्होंने सेटअप कर दिया था large tea gardens in India and Sri Lanka. Sri Lanka में तो टी के बड़े बड़े चाय के बागान असम की साइड में लगा लिए थे, बहुत तगड़े, आज भी हैं। हालांकि अब ये सब अंग्रेजों के अधीन नहीं है, अब जैसे जैसे जिस जिस देश के अंदर जो कि हाँ, जैसे भारत वाले सब भारत के अंडर में आते हैं, अंग्रेजों को तो अपने भगा दिया। पहले की बातें हैं ये, पहले हिस्ट्री से कनेक्टिविटी है कि चाय कॉफ़ी कोको कैसे शुरू हुए थे बनना, ठीक है। ये जो रोपण कृषि है ये पहले की शुरुआत है, हालांकि अब ये सब प्रेजेंट में अपने अपने देशों की सीमा के अंदर आते हैं और उन्हीं का अधिकार है उसके ऊपर, ठीक है, वो चीज़ है। रबर प्लांटेशन मलेशिया और sugar cane and banana plantation West Indies, exam में क्वेश्चन आ जाएगा, याद रखना वन मार्क्स में।
फिर कुछ एग्जाम्पल और है, स्पेन और अमेरिका वासियों ने फिलीपाइंस में नारियल व गन्ने के बागान लगाए थे, ठीक है, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। इंडोनेशिया में एक समय गन्ने की कृषि में जो हॉलैंड वासी थे, डच जो थे, उनका एकाधिकार था। और ब्राज़ील में अभी भी कुछ कॉफ़ी के बागान जिन्हें फेजेंडा कहा जाता है, यूरोप वासियों का नियंत्रण है। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, फेजेंडा कहाँ, कॉफ़ी के बागानों को फेजेंडा किस देश में कहा जाता है? ब्राज़ील में, ठीक है। यानी कि स्पेनिश एंड अमेरिकन इन्वेस्टेड है heavily in coconut and sugar cane plantation in the Philippines. फिर the Dutch once had monopoly और शुगर केन प्लांटेशन इन इंडोनेशिया और सम कॉफ़ी फेजेंडास, यानी कि लार्ज प्लांटेशन से बोलते हैं, लार्ज बहुत बड़ी संख्या plantation in Brazil and still managed by Europeans. आज भी यूरोपियंस के द्वारा उसको अंडर में लिया जाता है आज भी, हालांकि बाकी सब जितने भी है वो सब अपने अपने देश में कंट्रोल करते हैं, ठीक है। फिर है नंबर तीन, तीन नंबर पढ़ लिया अपने, ये बड़ा तीन नंबर जो अपन ने पढ़ा था ना अभी, मैंने जो चार्ट बनाया था छोटा सा, देखो हाँ, ये जो हाँ यहाँ अपन ने बात की थी, तो दो पढ़ लिए, अब तीन नंबर तीसरा पढ़ रहे हैं। पहला तो दो नंबर ओपन कृषि पढ़ लिया था, अब वापस नंबर तीन पढ़ रहे हैं अपन। तीन नंबर अपना आ गया है ये विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि, एक्सटेंसिव कॉमर्शियल ग्रेन एग्रीकल्चर। कृषि का पूरा बड़ा टॉपिक है इसके अंदर, बड़े ध्यान से पढ़ना है इसको, ठीक है। इसकी मुख्य फसलें हैं, मुख्य फसल है वो गेहूं है। इसकी मुख्य फसल कौन सी है? गेहूं, ठीक है। Wheat is the principal crop. और अन्य फसलें कौन कौन सी, जैसे कि मक्का है, जौ है, राई है, जई है, ये भी इसके अंदर बोई जाती है, हालांकि ऐसी बात नहीं है, लेकिन मुख्य फसल गेहूं है। इस कृषि में खेतों का आकार बहुत बड़ा होता है एवं खेत जोतने से फसल काटने तक सभी कार्य यंत्रों मतलब ट्रैक्टर हैं, इन सब के द्वारा होता है। और इस प्रकार की कृषि क्षेत्र है वो यूरेशिया के स्टेपीज, उत्तरी अमेरिका के प्रेरीज, अर्जेंट अर्जेंटाइना के पपाज और दक्षिणी अमेरिका के वेल्डस और ऑस्ट्रेलिया के डाउन्स एवं न्यूजीलैंड के कैंटरबरी के मैदान में हैं। सारे याद करने की जरूरत नहीं है, कोई दो तीन एग्जाम्पल याद कर लो, आपकी जो मर्जी, जो हमें आपको ठीक लगे, ठीक है ना। यानी कि तो other crops like corn, barley, oats and rye are also grown. The size of the farm is very large, therefore entire uh, operations of cultivation from plugging, harvesting to are uh, uh, mechanized, ठीक है। और दूसरा, there is low in this type of agriculture is best developed in Eurasian steppes, the Canadian and American prairies, the farms, sorry अपन बात करें पंपास की, of Argentina, the velds of South Africa, Australia, ये सब अपने पढ़ लिया वो क्या वही है। दो तीन दो तीन एग्जाम्पल, कोई भी दो तीन एग्जाम्पल इसके अंदर डाल देना कि विस्तृत वाणिज्यिक अनाज कृषि कहाँ कहाँ बोई जाती है, कोई भी दो तीन एग्जाम्पल इसमें से ले लेना, ठीक है। नेक्स्ट, मिश्रित कृषि। नंबर चार है मिक्स्ड एग्रीकल्चर या मिक्स्ड फार्मिंग। इसमें क्या होता है, इस प्रकार की कृषि उत्तरी पश्चिमी यूरोप, उत्तरी अमेरिका का पूर्वी भाग, यूरेशिया के भाग, दक्षिणी महाद्वीपों के समशीतोष्ण अक्षांश वाले भागों में इसका विस्तार है। मतलब हर एग्रीकल्चर का, हर कृषि कौन सी जगह पर फैली हुई है उसके दो तीन दो तीन जगह तो आपको याद करनी है, और भारत का अगर कहीं पे एग्जाम्पल है तो ज़रूर याद करना है वो भी साथ में, ठीक है। फिर इस कृषि में खेतों का आकार मध्यम होता है, जैसे भी अपन ने पढ़ा। सबसे पहले अपन ने जो पढ़ा था, पूरी बात को बड़े ध्यान से समझो, बहुत ईजी है, मुश्किल कुछ भी नहीं है। निर्वाह कृषि, निर्वाह कृषि की अपन अगर बात करी तो निर्वाह कृषि में हमने ये पढ़ लिया कि निर्वाह कृषि के अंदर खेत छोटे छोटे होते हैं, पढ़ा। दूसरा अपन ने पढ़ा रोपण कृषि, प्लांटेशन क्रॉप, प्लांटेशन के अंदर खेत बड़े बड़े होते हैं। फिर अभी अपन ने जो पीछे पढ़ा, ये जस्ट ये वाली विस्तृत वाणिज्य करना, इसमें भी खेत बड़े होते हैं। अब मिश्रित कृषि, इसमें खेतों का अगर मध्यम होता है, ना तो छोटे ना बड़े। खेत का साइज भी याद करना है, बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसमें बोई जाने वाली फसलें कौन कौन सी, अच्छा ये भी ध्यान रखना है कि किसमें कौन सी फसल है, मतलब आपको बेसिकली याद क्या करना है। एक तो ये याद रखना है कि जो अपन ये एग्रीकल्चर कृषि जो पढ़ रहे हैं, इसमें सबसे पहली बात तो ये याद करनी है कि ये किस जगह बोई जाती है, ठीक है। दूसरी बात आपको ये याद करनी है कि इसमें जो है कौन कौन सी जो फसल की जो है इनमें एग्जाम्पल जो अपन लिया, हाँ, ये ये भी ले सकते हो। और हाँ, खेतों का आकार बड़ा है, छोटा है या मध्यम है, साइज याद करनी है। तो देशों के नाम और खेतों के साइज प्लस फसलों के नाम याद करना ही जरूरी है, ठीक है, याद रखना। तो गेहूं, जौ, राई, जई, मक्का, चारे की फसल, कंदमूल प्रमुख है। और चारे की फसलें मिश्रित कृषि के मुख्य घटक भी है। चारे की फसल जितनी भी, जैसे गेहूं होता है तो गेहूं से चारा होता है, ठीक है। आप जई, मक्का, गेहूं, जौ, राई सब कुछ भी, सबकी फसल ऐसी है जिनसे चारा होता है। तो सीधी सी बात है, चारा होगा तो यहाँ पर कौन रहेंगे, मवेशी, भेड़, सुअर, कुकुर, ये सब आएंगे, आर के आय के सुअर, क्योंकि ये सब चारा खाने वाले हैं, तो ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब इसमें पढ़ लेंगे अपन। The form of agriculture found in north western Europe, eastern North America, parts of Eurasia and the temperate latitudes of south southern continents. और mixed farm are moderate in size and usually the crop associated with it it are barley, oats, rye, maize, fodder and root crops इसके अंदर बेसिकली शामिल होती है। और fodder crops are an important component of mix farming, ठीक है, यानी इसका चारे की जो फसलें होती है वो इसका मुख्य घटक हैं। और equal emphasis laid है laid on crop cultivation and animal husbandry. Animals like cattle हैं, शीप हैं, पिग्स हैं and poultry provide the main income along with, ये जो इनके मेन जो हैं मवेशी में तो गाय भैंस आ जाएंगे, भेड़ हो गए, सुअर हो गए, कुकुर, ये सब आय के स्रोत हैं। मतलब इनके चाहे इनके दूध को बेचो, चाहे इनकी खा उनको क्या नाम जो खाल ऊन होती है उसको बेचो, चाहे इनके मीट को बेचो, सब कुछ ये इनके आय के स्रोत भी हैं, ठीक है ना। मिश्रित कृषि हो गई। फिर नंबर पाँच है डेयरी कृषि। नाम से ही पता चल रहा होगा आपको, डेयरी फार्मिंग मतलब इनके दूध बेसिकली जो होता है। तो डेयरी व्यवसाय दुधारू पशुओं के पालन पोषण का सर्वाधिक उन्नत एवं दक्ष प्रकार है। जो दुधारू पशु होते हैं, जैसे गाय हो गई, भैंस हो गई, इनके दूध ज़्यादा मात्रा में निकलता है, तो इसमें पूंजी की भी अधिक आवश्यकता होती है, क्योंकि पशुओं को जो गाय भैंस को रखना है ना, अच्छी अच्छी बड़ी हाई किस्म की जो मुर्रा नस्लें होती है हरियाणा में, अपन इंडिया की अगर बात करें तो इन सब भैंसों की या गायों की जो किस्म होती है अलग अलग तरह की, इनको बड़े ही ध्यान से गाय भैंस को, एक तो पहली बात तो ये है कि चिकित्सा सुविधाएं देनी पड़ती है, वरना बीमार पड़ जाती है तो इनमें भी कभी कभी रोग आता है तो एक साथ मर जाती है, वो सब ध्यान रखना पड़ता है। डेली मेहनत का काम है, सुबह शाम दोनों टाइम तो इनका दूध निकालना है, प्लस तीन या चार बार इनको जो है वो चारा नीरना, चारा खाना डालना है, पानी पिलाना है, इनकी केयर करना है। तो ये काफ़ी थोड़ा काफ़ी थोड़ा सा मतलब महंगा काम है, ठीक है। पशुओं के स्वास्थ्य हो गया, प्रजनन हो गया, पशु चिकित्सा पर भी अधिक ध्यान दिया जाता है, वरना गड़बड़ हो जाएगी। Dairy is the most advanced and efficient type of rearing of milk animal. It is highly capital intensive. थोड़ा सा ये महंगा जरूर है, पूंजी की ज़्यादा आवश्यकता होती है क्योंकि गाय भैंस जो है बहुत महंगी आती है। और special emphasis is laid on cattle breeding, health health care and veterinary services, ये सब इनको देना पड़ता है, तो ये थोड़ा सा महंगा ज़रूर है। फिर डेयरी कृषि का मेन कार्य क्या होता है? अब जैसे सिटी के लोग हैं भाई, गांव के अंदर तो गाय भैंस होती है, उनके पास खेत होते हैं, वहाँ चरा लेते हैं, उनका दूध निकाल लेते हैं। जो सिटी के पास में कोशिश करेंगे डेयरी फार्म बनाने की, ताकि सिटी में दूध को बेच सके, ठीक, क्योंकि सिटी के लोग तो गाय भैंस रख नहीं सकते, तो फिर वो मॉल खरीदते हैं दूध को, तो वो इनसे ले लेंगे। तो डेयरी कृषि का कार्य नगरीय एवं औद्योगिक केंद्रों के समीप किया जाता है। जो डेयरी कृषि है वो बिल्कुल खेती इनके सिटीज़ के आसपास में बगल में की जाती है, क्योंकि ये क्षेत्र ताज़ा दूध और अन्य डेयरी उत्पाद के अच्छे बाजार होते हैं, ठीक है। It is practised mainly near urban and industrial centres which provide neighbourhood market for fresh milk and dairy products. फिर दूसरा, वाणिज्य डेयरी कृषि तीन प्रकार की होती है। बेसिकली इसके भी तीन क्षेत्र है विश्व में। तो सबसे बड़ा प्रदेश है उत्तरी पश्चिमी यूरोप, सबसे बड़ा उत्तरी पश्चिमी यूरोप नंबर एक। दूसरा हो जाएगा कनाडा, दूसरा कौन सा हो जाएगा कनाडा। तीसरा है न्यूजीलैंड, दक्षिण पूर्व ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझ लेना मेरी बात को। पहला उत्तरी पश्चिमी यूरोप, नंबर दो कनाडा, तीसरा न्यूजीलैंड, पूर्वी ऑस्ट्रेलिया व तस्मानिया। ये तीन ऐसे क्षेत्र हैं वाणिज्यिक कृषि के, तीन प्रमुख क्षेत्र हैं जहां पर ये इस तरह की कृषि या इस तरह की एग्रीकल्चर किया जाता है।
There are three main region of commercial dairy farming. The largest सबसे बड़ा तो है नॉर्थ वेस्टर्न यूरोप, सेकंड है कनाडा, और थर्ड बेल्ट जो है वो है, third belt include south eastern Australia, New Zealand and Tasmania. Very very important है, ये था क्वेश्चन, ठीक है। अगले अपन बात करें नंबर छह की, वह भूमध्य सागरीय कृषि, मेडिटेरियन एग्रीकल्चर, नंबर छह है ये, ठीक है। मेडिटेरियन एग्रीकल्चर अपन बात करें, ये सारे कृषि के प्रकार है भूमध्य सागरीय। तो सीधी सी बात है, जैसा कि इसका नाम है, इसका विस्तार भूमध्य सागर के समीपवर्ती क्षेत्र जो दक्षिण यूरोप से उत्तरी अफ्रीका में ट्यू, ट्यूनीशिया से अटलांटिक तक फैला है। मैंने कहा था ना, हर कृषि में आपको एक ही चीज़ याद रखनी है कि वो किस जगह पड़ती है, ठीक है। फिर ये सबसे इंपॉर्टेंट है, खट्टे फलों की आपूर्ति करने में क्षेत्र महत्वपूर्ण। खट्टे फलों में भी अंगूर, ठीक है, जिससे वाइन वगैरह बनाते हैं, शराब बनाते हैं। अंगूर की कृषि भूमध्य सागरीय क्षेत्र की विशेषता है। इस क्षेत्र के कई देशों में अच्छे किस्म के अंगूरों से उच्च गुणवत्ता वाली मदिरा का उत्पादन किया जाता है और निम्न श्रेणी के अंगूरों को सुखाकर मुनक्का और किशमिश बनाई जाती है। अंजीर एवं जैतून भी यहाँ उत्पन्न होता है। तो मेनली आपको भूमध्य सागरीय कृषि में जो Competitive एग्जाम में भी क्वेश्चन आया है कि अंगूर की जो खेती है वो कौन सी कृषि के अंदर ज़्यादा मतलब कि शामिल किया गया है, तो भूमध्य सागरीय कृषि में अंगूर की खेती को शामिल किया गया है। और अंगूर की खेती में भी जो अच्छी वैरायटी के अंगूर होंगे उसमें अच्छी वैरायटी की मदिरा तैयार की जाती है, और जो लो क्वालिटी के अंगूर होंगे उनसे ये क्या करेंगे, मुनक्का तैयार कर लेंगे, और यहीं पर किशमिश, मुनक्का और किशमिश तैयार कर लेंगे, और अंजीर और जैतून भी जो है यहाँ पर होता है। याद रह जाएगा ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसको देख लो आप कि it is practice in practice in the countries on either side of the Mediterranean Sea in the Europe and North Africa from Tunisia and Tunisia in Atlantic coast. ये तो जगह हो गई। फिर this region important supplier for citrus fruits, मतलब खट्टे फलों के लिए जाना जाता है। और वेक्टर्स या फिर ग्रेप कल्टीवेशन ले लीजिए आप, grape cultivation is specially of the Mediterranean region और best quality wines in the world with distinctive flavours are produced from high quality grapes in various countries of this region. और the inferior grapes are dried into raisin current currents currants और this region is also products olive and figs, यानी कि इसके अंदर ये अंजीर और जैतून भी इसके अंदर बनाई जाती है। बाकी किशमिश और मुनक्का भी जो थोड़ी लो क्वालिटी के होते हैं अंगूर, उनसे बना लिए जाते हैं। नंबर सात है बाजार के लिए, ये भी अच्छा है, बाजार के लिए सब्जी खेती उद्यान कृषि। जैसे कि ये सब सारी बातें आप भी सीख सकते हो, ये अच्छा बिजनेस है एक्चुअली, ये बहुत अच्छा बिजनेस है और ये बिजनेस आजकल पढ़े लिखे लड़के कर रहे हैं, पढ़े लिखे लड़के लड़कियां खूब सारी कर रही है ये वाले सारे सारे काम जितने भी अपन कृषि के टाइप पढ़ रहे हैं ना, खूब सारे लोग एग्रीकल्चर के अंदर काम कर रहे हैं।
इनमें से कोई सा भी अच्छा जो लगे आप भी कर सकते हैं, बहुत अच्छा है। जैसे बाजार के लिए सब्जी पैदा करना है तो मार्केट के पास में ये ये किया जा सकता है और वहाँ से डायरेक्ट सप्लाई कर सकते हैं। तो इस प्रकार की कृषि में अधिक मुद्रा मिलने वाली फसलें जैसे कि सब्जियां, फल और पुष्प लगाए जाते हैं। अब पुष्प आपको पता है मंदिरों वगैरह में चढ़ते हैं, फूल, फूलों की माला वगैरह बहुत बिकते हैं। तो market gardening gardening and horticulture specialize in the cultivation of high value crops such as vegetables, fruits and flowers. दूसरा, इसमें गहन श्रम एवं अधिक पूंजी की आवश्यकता होती है। गहन श्रम तो लगेगा, मेहनत ज़्यादा लगती है, इसके अंदर पूंजी भी काफ़ी चाहिए। इसके अतिरिक्त सिंचाई प्रॉपर चाहिए, उर्वरक, अच्छी किस्म के बीज, कीटनाशी, हरित गृह, शीत क्षेत्रों में कृत्रिम ताप पर इसको उपयोग किया जाता है। ठीक है, कृत्रिम क्षेत्रों में कृत्रिम ताप का भी इस्तेमाल, कृत्रिम का मतलब ये है कि सीधी सनलाइट इसके ऊपर नहीं पड़ी रहनी चाहिए। आपने देखा होगा बड़े बड़े एकदम टेंट की तरह तंबू तान के एकदम पेटी पैक रखते हैं उनको, एकदम घर की तरह बनाते हैं। फिर ऊपर जो सीधी धूप उनके ऊपर पड़ेगी उनसे फिर ठीक टकरा के नीचे हम लोग नॉर्मल टेम्परेचर के साथ में होना चाहिए, ना ज़्यादा ठंड सहन करते हैं ना ज़्यादा गर्मी सहन करते हैं, दोनों ही इसके अंदर आएगा। तो it is both labour and capital intensive and less emphasis on the use of irrigation. और high variety, high yield variety seeds, अच्छे किस्म के बीज, फर्टिलाइजर्स और इंसेक्टी सॉरी इंसेक्टिसाइड्स और green house houses and artificial heating in colder regions, ये सब चाहिए। ना ज़्यादा ठंड सहन करेंगे, कृत्रिम ताप इनको चाहिए, नॉर्मल जो टेम्परेचर मिलता है वो चाहिए। यहाँ पे एकदम पैक कर देंगे तो खुद की तरफ से जो मशीनरी के द्वारा जो टेम्परेचर ताप दिया जाता है वो भी देना पड़ेगा, वरना खेती सक्सेस नहीं हो पाएगी। अब ये कहाँ कहाँ पर है, कहाँ पर इसको ट्रक कृषि के नाम से भी जाना जाता है, वो भी देख लेते हैं। नीदरलैंड जो है, नीदरलैंड नीदरलैंड के अंदर पुष्प उत्पादन में विशिष्टीकरण रखता है। अब एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा कि जो फ्लावर है, मतलब पुष्प जो है, फ्लावर्स का जो प्रोडक्शन है, ग्रोइंग फ्लावर्स, यानी कि पुष्प उत्पादन सबसे ज़्यादा या फिर अपने आप में विशिष्टता कौन रखता है, नीदरलैंड रखता है। नीदरलैंड पुष्प उत्पादन में विशिष्टीकरण रखता है, मतलब बेस्ट है वो। और यहाँ से बागवानी फसल विशेषतः ट्यूलिप, जो एक प्रकार का फूल होता है, ट्यूलिप पूरे यूरोप के प्रमुख शहरों में भेजा जाता है। जिन प्रदेशों में कृषि केवल सब, अच्छा पहले यहीं तक समझो, ठीक है। The Netherland specialize in growing flowers and horticulture crops, specially tulips, ठीक है, which are flown to all major cities of the Europe, जहां पर ये भेजता है, ठीक है। यानी कि पुष्प उत्पादन भेजता है और पुष्प सबसे बेस्ट यहीं पर होता है। इसके अलावा पुष्प फ्लावर्स में भी कौन सा, ट्यूलिप, ट्यूलिप जो है वो नीदरलैंड का सबसे बेस्ट है, जो पूरे यूरोप के अंदर भेजता है ये। फिर नई हेडिंग है अलग से, ट्रक कृषि, कि जिन प्रदेशों में कृषक केवल सब्जियां पैदा करता है, है ना, वहां इसके इसको ट्रक कृषि का नाम दिया जाता है।
जैसे अभी अपन ने क्या कहा, अभी अपन पढ़ रहे हैं बाजार के लिए सब्जी, खेती, उद्यान कृषि। अब इसमें कौन कौन आता है? इसमें सब्जियां उगाना आता है, फल और पुष्प उगाना आता है। लेकिन जहां पर सिर्फ और सिर्फ सब्जियां उगानी हो, सिर्फ वेजिटेबल्स की बात की जाए, उसको अपन कहेंगे ट्रक कृषि। ट्रक कृषि क्यों? क्योंकि किसान डेली भाई सब्जियां रोजाना चाहिए, हमेशा एक ट्रक भरता है और मार्केट में भेज देता है, बस इसीलिए ट्रक कृषि बोला जाता है। यानी कि जिन प्रदेशों में कृषि केवल सब्जियां पैदा करता है वहां इसको ट्रक कृषि का नाम दिया जाता है, ठीक है। और ट्रक फार्म एवं बाजार के मध्य की दूरी जो एक ट्रक रात भर में तय करता है, उसी आधार पर इसको ट्रक कृषि रखा गया। अब एक एग्जाम में क्वेश्चन आपके पे आ सकता है कि ट्रक कृषि जो है उसका नाम ट्रक कृषि क्यों रखा गया? तो रीज़न ये है कि जहां पर ये कृषि की जाती है वो कृषि फार्म और जो मार्केट, जिस मार्केट को ये भेजना चाहते हैं ट्रक भर के, तो इनके बीच की जो डिस्टेंस कवर करता है ट्रक एक रात में, इसलिए तो कह दिया ट्रक कृषि, ठीक है, क्योंकि ये ट्रक के द्वारा डिस्टेंस कवर किया जाता है और ट्रक भर के ही सब्जियां भेज जाती है। बहुत ईजी है ना। The regions where farmers specialize in vegetables only, तो the farming is known as truck farming. क्या कहलाता है? Truck farming. और the distance of truck farms from the market is governed by the distance that truck can cover overnight, hence the name of truck farming. इसलिए इसका नाम जो है ट्रक फार्मिंग पड़ गया। बहुत इजी है, सब कुछ नोट्स में है, बस शानदार तरीके से पढ़ लेना एक बार। अब नंबर आठ में है सहकारी कृषि। क्या नाम है इसका? सहकारी कृषि, कोऑपरेटिव फार्मिंग। इसमें क्या होगा कि जब कृषकों का एक समूह है अपनी कृषि से अधिक लाभ कमाने के लिए स्वेच्छा से सहकारी संस्था बनाकर कृषि कार्य संपन्न करे, उसे सहकारी कृषि कहते हैं। यानी कृषि एक, एक किसान नहीं, काफ़ी सारे किसानों का समूह है, कृषकों का समूह, खेतीबाड़ी करने वाले लोगों का समूह, ग्रुप, अपनी कृषि से अधिक लाभ कमाने के लिए कि अब और, और ज़्यादा लाभ कमाएं, इसलिए स्वेच्छा से एक सहकारी संस्था बनाकर कृषि कार्य संपन्न करे तो सहकारी, मतलब सहकारी का मतलब हो गया इनका क्या काम होता है, ये अच्छी किस्म के बीज इनको देते हैं। और दूसरी बात, जब फसल पक जाती है और जब किसान बेचता है मार्केट में तो ये लोग खरीद लेते हैं अच्छी ए, मतलब कि ए, अच्छे दामों में, क्योंकि ताकि भाई किसान को तो फसल बेचनी पड़ेगी, वरना उसके पास में स्टोरेज होता नहीं है, वो तो सड़ गल जाएगी फिर। तो ये अच्छी रेट में उसको खरीद लेते हैं, क्योंकि ये तो थोड़े बड़े सेट होते हैं, इनके पास पैसा होता है और रखने के लिए जगह भी होती है, फिर ये सरकार को आगे बेच देंगे तो ये नुकसान इनको भी नहीं होगा और ना किसानों को होगा। यानी कि सहकारी संस्था कृषकों को सभी रूप से सहायता करती है, जैसे कि खरीद करने में, फसल को खरीदने में, कृषि उत्पादन को उचित मूल्य पर बेचने में, अगर नहीं बिके तो बिकवा देंगे लोग, और सस्ती दरों पर, पर प्रसंस्कृत साधनों को जुटाना। अगर कोई भी चीज़ें चाहिए, साधन चाहिए, जैसे कि चाहे इनको ट्रैक्टर वगैरह चाहिए, चाहे अच्छे बीज चाहिए, जो भी किसकी भी कमी है, कुछ जैसे कि बहुत सारे रोग लग जाते हैं तो उनके लिए इलाज के लिए कुछ भी डालना हो तो वो चाहिए, सब कुछ अवेलेबल करवा देते हैं, ठीक है। तो group of farmers form a cooperative society by pooling in their resources voluntarily for more efficient and sorry profitable profitable farming, ठीक है। और cooperative societies help farmers to procure all important inputs of farming like sale of products at the most favourable terms and help of processing of quality products and cheaper rates, ठीक है। तो वह सस्ती दरों में बहुत कम मूल्य के अंदर, उचित मूल्य के अंदर ये इनको दिला देते हैं, ठीक है। तो ये अपन को याद रखना है। फिर अब कुछ हिस्ट्री की बातें कि सहकारी आंदोलन एक शताब्दी पूर्व प्रारंभ हुआ था, एक शताब्दी पूर्व प्रारंभ हुआ था ये, और पश्चिमी यूरोप के डेनमार्क, नीदरलैंड, बेल्जियम, स्वीडन और इटली में ये सफलतापूर्वक चला, ठीक है। Cooperative movement originated over century ago, मतलब एक सेंचुरी का एक शताब्दी पहले, and has been successful in many western Europe countries like Denmark. वहाँ ज़्यादा सक्सेसफुल हुआ। नीदरलैंड में लिख देना, डेनमार्क है, नीदरलैंड है, बेल्जियम है, स्वीडन है, ये सब एग्जाम्पल आप डाल सकते हो यहाँ पर, ठीक है, दो तीन। फिर बात करें अपन इसकी, डेनमार्क में ये सर्वाधिक सफल रहा, जहाँ व्यवहारिक रूप से प्रत्येक कृषक इस आंदोलन का सदस्य है। मतलब हर किसान अगर इस सहकारी आंदोलन का, सहकारी मूवमेंट का, आ, मतलब अगर कोऑपरेटिव मूवमेंट का अगर सदस्य बन जाता है, मेंबर बन जाता है, तो फिर तो वाकई सक्सेसफुल है। और वो हुआ था डेनमार्क के अंदर, हर किसान, हर कृषक इस आंदोलन का एक सदस्य बना। यानी कि in Denmark the movement has been successful that particularly every farmer is member of the cooperative. इसका मतलब वहां पर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा कि जो सहकारी आंदोलन है, कोऑपरेटिव मूवमेंट जो है, वो सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल कहाँ रहा? एग्जाम आपका आंसर होगा डेनमार्क, ठीक है, ओके। फिर है नंबर नौ, सामूहिक कृषि, ठीक है, यानी कि कलेक्टिव फार्मिंग, सामूहिक कृषि, कलेक्टिव फार्मिंग, जैसा कि नाम में पता चल रहा, सामूहिक इकट्ठापन। कृषि का यह प्रकार पूर्व सोवियत संघ में प्रारंभ हुआ था, जहां कृषि की दशा सुधारने एवं उत्पादन में वृद्धि व आत्मनिर्भरता प्राप्ति के लिए सामूहिक कृषि प्रारंभ की गई। इस प्रकार की सामूहिक कृषि को सोवियत संघ में कोल खड़ोज, ठीक है, सॉरी सॉरी कोल खहोज, कोल खहोज कहा जाता है, कोल खहोज का नाम दिया गया। सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा। पहली बात तो ये आएगी, सामूहिक कृषि कहाँ शुरू हुई थी, तो आपका एग्जाम में आंसर होगा पूर्व सोवियत संघ, ठीक है, पूर्व सोवियत संघ, यानी कलेक्टिव फार्मिंग और द मॉडल ऑफ खोल कोल खहोज, ठीक है, kolkhoz was introduce in erstwhile Soviet Union, ठीक है, अर्स्टवाइल सोवियत यूनियन मतलब पूर्व, जो पहले का सोवियत यूनियन था वहां पर शुरू हुई थी। दूसरी बात यह आएगा कि इसका जो वहां पर सामूहिक कृषि और सोवियत संघ में इसको किस नाम से जाना जाता है, तो नाम जाता है kolkhoz, kolkhoz very very important है, ध्यान रखना इसका, ठीक है।
तो ये थे नौ प्रकार आपके, टोटल नौ प्रकार की कृषि होगी। बहुत ही अच्छे से सबसे पहले नाम याद कर लेना, फिर आपको सबसे एक छोटा सा चार्ट बनाना है और उसमें लिखना है। सबसे पहले एग्रीकल्चर कृषि का नाम लिख लेना, एक कॉलम में आपके लिख लेना कि इस कृषि का कौन कौन सी जगह, कौन कौन से राज्य है, कौन कौन से सॉरी कौन कौन से देश है जहाँ पर कृषि होती है, कौन कौन सी फसलें हैं, कौन कौन से एनिमल्स वगैरह भी अगर कहीं कहीं पर तो डाल देना। बस तीन चार खास खास बातें याद रखना, ठीक है। फिर एक खनन, माइनिंग, ये अपने इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक हो जाएगा। खनन कार्य को प्रभावित, खनन में कोई खास है नहीं, सब जानते हो खनन, ठीक है। अब खनन एग्जाम में क्यों सीधा आएगा, खनन कार्य को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं। तो हेडिंग तो माइनिंग हो ही गई, factors of affecting mining activity, खनन क्रियाओं को या माइनिंग एक्टिविटी को ऐसे कौन कौन से फैक्टर हैं जो इफेक्ट करते हैं। तो पहला भौतिक कारक, हेडिंग क्या है, भौतिक कारक, भौतिक कारक, आर्थिक कारक, फिजिकल फैक्टर्स, इकोनॉमिक फैक्टर्स, ये हेडिंग हो जाएगी। भौतिक कारक क्या है, जिनमें खनिज निक्षेपों के आकार, श्रेणी, उपस्थिति की अवस्था को सम्मिलित करते हैं। तो पहली बात तो ये नाम याद हो जाएंगे, भौतिक कारक, आर्थिक कारक, ठीक है, दो ही हैं, भौतिक और आर्थिक दो ही हैं। अब अब भौतिक कारक में नहीं, फिजिकल फैक्टर्स में कौन कौन आते हैं, तो size, grade and the mode of occurrence of the deposits, वो भी आ जाते हैं। दूसरा आर्थिक कारक, जिनमें खनिज की मांग, अब खनिज की मांग भी तो होनी चाहिए, आपने खनिज निकाली खूब सारे, लेकिन मार्केट में है तो हमारे देश के अंदर मांग ही नहीं है, तो फिर खर्चा भी बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए गड़बड़ हो जाएगी फिर तो। विद्यमान तकनीकी ज्ञान होना चाहिए, वरना आप ये माइनिंग करोगे कैसे। उसका उपयोग, अवसंरचना के विकास के लिए उपलब्ध पूंजी, यातायात एवं श्रम पर होने वाला व्यय, ये सब चाहिए, क्योंकि खनन या माइनिंग करने में बड़ी हाई लेवल की मशीनरी चाहिए, बहुत बड़ी बड़ी मशीनें लगेगी, काफ़ी सारा पैसा खर्च होगा, वो सब होना चाहिए। दूसरी बात, इसका यूज भी होना चाहिए, जो खनन आप निकाल रहे हो उसका यूज भी तो होना चाहिए, वो तभी बिकेगा वरना बिकेगा नहीं। तो ये कुछ such as the demand for the mineral, technology available and used, capital to develop infrastructure and the labour and transport transport cost, ये सब इसके अंदर शामिल है। तो खनन कार्य को प्रभावित करने वाले कारक दो हैं, भौतिक कारक, आर्थिक कारक, फिजिकल फैक्टर, इकोनॉमिक फैक्टर्स, ठीक है। फिर खनन की विधियां हैं, यानी कि मेथड्स ऑफ माइनिंग, एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो उपस्थिति की अवस्था एवं अयस्क की प्रकृति के आधार पर खनन दो प्रकार हैं खनन के। पहला धरातलीय, जिसका नाम विवृत खनन भी है, धरातलीय फिर विवृत खनन, और दूसरा है भूमिगत खनन। दो तरह खनन है, एक तो धरातल पे जो मिल जाए हमें ऊपर ही, ठीक है, ऊपर ही जो मिले, एक खुदाई करने से जो मिले, धरातल पे मिल गया एक तो ऊपर ही, वो तो विवृत खनन भी नाम है इसका। दूसरा धरातलीय खनन या विवृत खनन, या फिर जिसको हमने खोद के निकाला लाइक कोयला है, गोल्ड है, ये सब, तो वो होता है भूमिगत खनन, जमीन के अंदर से निकाला गया, ठीक है। यानी depending on the mode of occurrence and the nature of the ore, mining is of two types. पहला सरफेस, जिसको अपन ओपन कास्ट माइनिंग बोलते हैं, जो ऊपर ही ऊपर मिल जाता है, और दूसरा है अंडरग्राउंड माइनिंग, जो खुदाई करने से मिलता है, ठीक है। और जब अयस्क धरातल के नीचे गहराई में होता है तब भूमिगत अथवा कूप की खनन, ठीक है, कूप की खनन विधि जो आपकी बुक में डायग्राम दे रखा है कूप की खनन विधि का, उसका प्रयोग किया जाता है। When the ore lies deep below the surface underground mining method या शाफ्ट, शाफ्ट मेथड जो बोलते हैं हैज टू बी यूज्ड, उसके अंदर किया जाता है। कूप का मतलब है कुएं की तरह एकदम ऐसे खोद के। चलिए फिर अपन डायग्राम ले लेते हैं। ये डायग्राम है, तो देखो यहाँ पर ये ज़मीन है, ऐसा मान लीजिए ये ज़मीन का लेयर है, ठीक है, अपनी जो अर्थ है, और यहाँ ये जो ये देखो ये खुदाई हो रही है ऐसे, मतलब ये तो आ जाएगा विपट्टी खनन या फिर विवृत, विवृत अथवा विपट्टी खनन, यानी कि ओपन कास्ट या फिर स्ट्रिप माइनिंग हो जाएगी। लेकिन ये हो जाएगी शाफ्ट माइनिंग, जिसको अपन कह देंगे कूप की खनन। ये इस तरीके से तो बिल्कुल एक कुएं की तरह, बिल्कुल कूप की मतलब कुएं की तरह बिल्कुल गहरा गड्ढा किया जाता है, फिर इससे खनन किया जाता है, फिर ऐसे बाहर निकाला जाता है, ठीक है। तो ये सिस्टम बेसिकली इसके अंदर होता है, जो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो ये जरूर ध्यान रखना है आपको। और अपना क्या था इसके अंदर, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट में है कि खदान में कार्य करने वाले श्रमिकों तथा निकाले जाने वाले खनिजों के सुरक्षित और प्रभावी आवागमन हेतु इसमें विशेष प्रकार की लिफ्ट, लिफ्ट जो है ना बेदक, जिसको अपन लिफ्ट बेदक का मतलब होता है बर्मा जिसे कहते हैं, लिफ्ट बेदक, ठीक है, जो खनन है भाई विशेष प्रकार की लिफ्ट होती है, बड़ी स्पेशल तरीके से लिफ्ट होती है, और माल ढोने वाली गाड़ियां और वायु संचार प्रणाली की सबकी आवश्यकता होती है, वरना खनन अंदर तक होता नहीं, ये सब सिस्टम है, ठीक है। अफ्रीका के कई देश जैसे कि दक्षिण अमेरिका कुछ देश, एशिया में आय के साधनों का 50% तक खनन कार्य से ही प्राप्त होता है। मतलब अफ्रीका के कई देश कोमा दक्षिणी अमेरिका के कुछ देश एवं एशिया में आय के साधन जितने भी इनकम का सोर्स है उसका 50%, बहुत बड़ी चीज़ है ये, 50% जो है ना खनन से ही उनकी इनकम होती है, ये बहुत बड़ी चीज़ है। यानी कि minerals are extracted and transported to the surface through these passes the require specially design lifts, drills, ठीक है, हल्स, व्हीकल्स या फिर ventilation system for safety and efficient movement of people and material. और several countries of Africa and few of South America and Asia have over 50% of the earnings from minerals alone. अकेले मिनरल्स से खनिजों से 50% इनकम यहाँ होती है। तो ये था आपका चैप्टर, बहुत ही इजी, बहुत ही छोटा सा चैप्टर है, ज़्यादा कोई खास बड़ा नहीं है, ठीक है, ज़्यादा मुश्किल भी नहीं था, जो अपन ने आराम से कंप्लीट कर लिया है। बस मैं एक ही बात कहूँगा आपको कि बड़े ध्यान से इसको सिलेक्टेड चीज़ें हैं सारी की सारी, और बहुत ही तगड़े तरीके से आपके नोट्स आपको बना लेने हैं इस पूरे चैप्टर के, जो प्रॉपर नोट्स इसको अच्छे से ढंग से समझ लिया मेरे साथ के साथ, कोई सिंगल डाउट रहने वाला नहीं है, सिंगल क्वेश्चन के बाहर जाएगा नहीं, बहुत ही प्रॉपर तरीके से। फिर बता दूं क्या ध्यान देना है, कंप्लीट चैप्टर एक ही क्लास में अपने कंप्लीट कर लिया। सबसे पहले कौन कौन सी कौन कौन सी जगह जो हैं, कौन कौन सी एग्रीकल्चर वाला पोर्शन थोड़ा बड़ा है कृषि वाला, तो कौन सी कृषि कौन से देश में की जाती है, और उस कृषि में कौन कौन सी फसलें बोई जाती है, कौन कौन से पशु पशुओं के अगर नाम है तो वो उनके सबके याद कर लेने, फैक्चुअल चीज़ें हैं। कहीं कहीं पे किसको किस किस नाम से जाना जाता है वो भी फैक्ट वाले क्वेश्चन वहाँ से वन मार्क्स बन जाते हैं, इन सबको कर लेना। और रही फही कसर मैं निकाल दूंगा, इतना बड़ा टेस्ट बनाऊंगा, इसका लाइव टेस्ट होगा क्योंकि इसमें क्वेश्चन बहुत बनेंगे। हंड्रेड प्लस का एक एमसीक्यूज टेस्ट ले लूँगा, सौ प्लस क्वेश्चन, उसको ढंग से अगर देख लेते हो तो फिर कोई बाहर रहने का चांस ही नहीं है, उस उससे रिवीजन हो जाएगा। लेकिन पहले इसको डीपली पढ़ना आप, तब उस टेस्ट को देने का मजा आएगा ईमानदारी से, सौ बटे सौ आने चाहिए, ठीक है। तो ये था अपना चैप्टर कंप्लीट। ओके।